हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business idea. Ainkho Pashu Mandi पहुंचा हूं और आज की पशु मंडी से आप लोगों को कुछ बिकी हुई गाय का डिटेल देने वाला हूं और साथ ही कम प्राइस में जो गाय अवेलेबल हुई है उसका भी डिटेल दिया जाएगा। बहुत सारे लोगों का डिमांड होता है कम प्राइस की गाय का भी डिटेल दिया जाए, तो वीडियो को अंत तक देखते रहें। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और ये पशु मंडी साप्ताहिक है, प्रति एक गुरुवार को लगता है और ये मंडी बिहार की राजधानी पटना से मात्र 35 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और दुल्हिन बाज़ार से इस मंडी की दूरी मात्र आधा किलोमीटर है। तो वीडियो शुरू करूंगा, उससे पहले एक चीज़ और कहूं कि वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। चलिए सबसे पहले इस गाय से शुरू करते हैं, जो कि आज की मंडी में ये गाय बिक चुकी है और इसका क्या डिटेल है वो बताएंगे और कितने प्राइस में ये गाय बिकी है वो भी डिटेल में जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले ये बता दूं मैं कि ये गाय प्रेग्नेंट है और गाभिन गाय है और आज की मंडी में ये सेल हुई है। दांत में ये गाय मिल चुकी है। मिल्किंग कैपेसिटी जो फर्स्ट ऑनर थे उनका कहना था कि ये गाय सत्रह लीटर दूध करेगी दोनों समय का, लेकिन जिन्होंने ख़रीदा है उनका कहना है कि सत्रह नहीं तो दोनों टाइम में बारह तेरह लीटर के अनुमान से इस गाय को हमने ख़रीदा है और बारह तेरह लीटर दूध इस गाय को निकालना चाहिए। और मेरा भी अनुमान यही है कि बारह तेरह लीटर दूध आराम से निकालेगी। बैक साइड से अडर की बनावट दिखा दूं। और आज की मंडी में ये गाय मात्र पचास हज़ार रुपया में बिकी है और बच्चा देने में अभी पंद्रह दिन का और समय बताया जा रहा है, तो और भी अडर वगैरह बनाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं यहाँ पर ये गाय जो सेल के लिए उपलब्ध है। आगे और भी बिकी हुई गाय का डिटेल दूंगा, तो वीडियो में बने रहें अंत तक। ये जो गाय देख पा रहे हैं आप, दो दांत की है, फर्स्ट टाइमर, और इसके नीचे दस लीटर दूध बताया जा रहा है दोनों समय का ऑनर द्वारा। थनों की जो बनावट है वो देख सकते हैं बैक साइड से। दस लीटर दूध बता रहे हैं, लेकिन मेरा अपना अनुमान है कि दोनों टाइम में ये छः लीटर के आसपास दूध करेगी। डिमांड इस गाय का फोर्टी थाउजेंड किया जा रहा है, लेकिन प्राइस फिक्स नहीं है, कम ज़्यादा कर दिया जाएगा। और मेरे हिसाब से थर्टी थर्टी टू थाउजेंड के आसपास ये गाय मिल जाएगी। तीस से बत्तीस हज़ार रुपये के रेंज में ये गाय मिल जानी चाहिए। और बच्चा मेल है इसके नीचे, गाय नहीं है, जिसके वजह से भी थोड़ा सा प्राइस आपको लग रहा होगा कि ज़्यादा है, बत्तीस हज़ार भी, लेकिन मार्केट का रेट अभी पहले के तुलना में बहुत ज़्यादा हो गया है। और अब आठ लीटर सात लीटर वाली गाय बहुत मुश्किल से आपको पच्चीस हज़ार रुपया में और बाईस हज़ार रुपया में मिलती है। तो मेरे हिसाब से ये दोनों टाइम में सात लीटर छः लीटर के आसपास दूध करेगी। और बत्तीस हज़ार तीस हज़ार के आसपास ये गाय आराम से आपको मिल जाएगी। तो ये गाय कैसी लगी ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस मंडी का प्राइस कैसा लगता है आप लोगों को इसके बारे में भी ज़रूर कमेंट करें। कोशिश यही करता हूँ कि जो रीजनेबल प्राइस हो, उचित प्राइस हो, वो व्यापारी भाई या किसान भाई द्वारा से जानकारी लेकर सटीक जानकारी दूं ताकि मंडी में आए तो ज़्यादा आपको दिक्कत ना हो। ये गाय का भी डिटेल देता चलूँ। दूसरी बार ये गाय ब्याई है, छः दांत पे ये गाय बताई गई है और इसके नीचे दूध 12 लीटर दोनों समय का बताया जा रहा है। और इस गाय का कीमत जो रखा गया आज की मंडी में 51,000 रखा गया है, इक्यावन हज़ार रुपया कीमत इस गाय का मांगा जा रहा है। और बच्चा इसके नीचे मेल है, प्राइस फिक्स नहीं है, कम ज़्यादा कर दिया जाएगा। हमेशा वीडियो में बोलता हूँ और हर गाय के एक दो गाय के बाद ये बात बोलता हूँ ताकि आप लोगों को कोई सस्पेंस ना रह जाए कि प्राइस ये फिक्स होता है या कितना कम होता है, तो आपको इसीलिए बिकी हुई गाय का भी डिटेल दिया जाता है। इक्यावन हज़ार रुपये इसका प्राइस है और 12 लीटर दूध बताया गया है। उम्मीद है कि ये गाय आठ लीटर प्लस दूध निकालेगी। बच्चा इसके नीचे मेल है। और अगली गाय जो यहाँ पर देखने को मिल रही है, तो इस तरह की कम प्राइस में आप गाय ले सकते हैं। बहुत सारे भाई बोलेंगे कि कम प्राइस में चालीस पचास हज़ार रुपये रेट बता रहे हैं, तो भैया ये बताने का रेट है। मंडी में आएंगे तो दस बारह हज़ार आठ हज़ार जो जैसा बताता है उस हिसाब से कम कर दिया जाता है। जैसे कि ये गाय देख रहे हैं, फोर्टी थ्री थाउजेंड इस गाय का डिमांड किया जा रहा है, लेकिन ये फोर्टी थ्री थाउजेंड में आपको नहीं दिया जाएगा। कम करके मोल जोल जो होता है, बार्गेनिंग जिसको बोलते हैं हम लोग, बार्गेनिंग हो जाता है। तो ये गाय भी उम्मीद है कि थर्टी थाउजेंड के आसपास में ही मिल जाएगी आपको, अट्ठाईस उनतीस हज़ार तक। दांत में ये गाय मिल चुकी है और 10 लीटर दूध इस गाय के नीचे में भी बताया जा रहा है। बच्चा इसके नीचे मेल है, बछड़ा बच्चे के साथ में है। तो मंडी में आने के बाद आप कम ज़्यादा करके आप गाय ले सकते हैं, किसी तरह का कोई भी दिक्कत नहीं है। अगले बार जो मंडी लगी थी ऐन खाओ पिछले हफ्ता, उसमें आपको अच्छी मिल्किंग वाली भी गाय दिखाई थी। तो यहाँ पर हर तरह की गाय मिलती है आपको, अठारह बीस लीटर सोलह लीटर वाली भी गाय भी मिल जाएगी और यहाँ पर सात आठ लीटर दस लीटर की भी गाय मिल जाती है। अगली गाय यहाँ पर एक देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत लग रही है, छोटी कद काठी में गाय है। और जो भाई सेल परचेस करते हैं, जो छोटे किसानों तक गाय पहुंचाते हैं सेल परचेस करके, तो उनके लिए इस तरह की काफ़ी बढ़िया गाय है जो Ainkho Pashu Mandi से ले जाकर आप छोटे किसानों को बेच सकते हैं। तो ये छः दांत में है, आठ लीटर दूध बताया जा रहा है और बत्तीस हज़ार रुपये इस गाय का कीमत मांगा गया है, थर्टी टू थाउजेंड। बच्चा इसके नीचे मेल है, जो कि बच्चे को भी दिखाऊंगा मैं आगे। और गाय देख सकते हैं, तो अच्छी लगी मुझे ये गाय। और घर पे रखने लायक कोई किसान भाई लेना चाहते हैं तो भी काफ़ी बढ़िया है। और बच्चा भी काफ़ी खूबसूरत है, प्यारा सा बच्चा, जो कि एक बार दिखाता हूँ मैं करीब से, देख सकते हैं काफ़ी क्यूट बच्चा है। तो इस तरह की गाय आप ले सकते हैं मंडी में और अच्छा प्राइस में मिल जाएगा आपको इस मंडी में गाय। तो अगली गाय जो यहाँ पर देखने मिल रही है, ये भी गाय सेल हो चुकी है, बिकी हुई गाय है ये।
और इसका डिटेल दे दूं कि कितने में ये गाय बिकी है। तो ये गाय दांत में मिली हुई है और इस गाय के नीचे में 16 लीटर दूध बताया जा रहा है। और आज की मंडी में ये गाय मात्र थर्टी नाइन थाउजेंड में सेल हो गई है। उनचालीस हज़ार रुपया में मात्र ये गाय बिकी है। और इसके नीचे जो बच्चा है वो फीमेल है, बच्चिया बच्चे के साथ में है ये गाय। तो उनचालीस हज़ार में सोच सकते हैं ये गाय जो है बिकी है। हालांकि गाय कम से कम मेरे हिसाब से तीसरी ब्यात की होगी, चौथी भी हो सकती है। तो ठीक ठाक प्राइस में मिला है। और एक यहाँ पर क्रॉस ब्रीड में गाय और देखने को मिली है, जो कि देसी क्रॉस यानी जर्सी और देसी का क्रॉस ब्रीड ये गाय है। और देख सकते हैं क्रॉस ब्रीड करवाने से दूध में बढ़ोतरी हो जाता है, लेकिन जो भाई प्योरिटी पे काम करते हैं वो प्योरिटी की बात फिर अलग हो जाती है। इसमें हम प्योरिटी की बात नहीं करेंगे। लोग अभी मार्केट के अंदर में क्रॉस ब्रीड का काफ़ी गाय देखने को मिला, क्योंकि किसान भाई एवं और भी जो डेयरी फार्मर भाई हैं वो ब्रीड पे या फिर क्रॉस ब्रीड पे ही काम कर रहे हैं, क्योंकि दूध से ही बेनिफिट आना है। dairy farm में हो या फिर कोई घर में भी रहता है तो ज़्यादातर यही सोच कर लेते हैं लोग कि कुछ दूध घर पे भी खा लें और कुछ सेल कर दें दो चार किलो, ताकि कुछ गाय का खर्च आ जाए। तो कम से कम आठ दस लीटर के दूध वाली गाय आज के डेट में चाहिए ही चाहिए। तो ये क्रॉस ब्रीड का रिजल्ट देख सकते हैं आप, चार दांत में है, बारह लीटर दूध और अंठावन हज़ार रुपया कीमत मांगा जा रहा है। लाल वाली गाय की मैं बात कर रहा हूँ, बच्चा मेल है। तो चलिए वीडियो को यहीं करते हैं अंत। वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताएं।